सुबह चार बजे उठ के, पाँच बजे उठ के वो रनिंग कर रहा है, धूप, गर्मी, आंधी, बारिश, तूफान, हर एक में अपनी प्रैक्टिस कर रहा है। उनके अंदर इतनी योग्यता ही नहीं है, उनके अंदर इतनी काबिलियत ही नहीं है। हमारे देश में डिफेंस कल्चर में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है, उनको अपने आप को तंदुरुस्त रखना है, उनकी योग्यता अच्छी होनी चाहिए और शारीरिक रूप से सक्षम होने चाहिए। लेकिन अगर गवर्नमेंट जॉब लग गई तो जिंदगी मजे में हो जाने वाली है। इसमें सुधार किया जाए या इस योजना को वापस लिया जाए। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. नमस्कार दोस्तों, किसी भी देश की सरकार जब कोई भी योजना लेकर आती है तो उसका उद्देश्य देश का आर्थिक विकास, सामाजिक विकास और लोक कल्याण करना होता है। ऐसे ही हमारे देश में हमारी सरकार बहुत सारी योजनाएं लाती हैं और उन योजनाओं का लाभ हमारे देश को और देश के नागरिकों को होता है। इसी उद्देश्य के साथ सरकार योजनाएं बनाती हैं। लेकिन अभी सरकार एक योजना लेकर आई, अग्निपथ योजना, जिसमें बीएसएफ, आर्मी और एयरफोर्स में जवानों की भर्ती की जाएगी। जैसी ही योजना एक खुशखबरी के रूप में सामने आई, वहीं पर बहुत सारे लोग इसका विरोध करने लगे। आज हम समझते हैं कि ऐसे क्या कारण हैं कि सरकार जिस योजना को लेकर आई है, लोग या विपक्ष उसका बहुत अधिक विरोध कर रहा है। यहां पर तीन अलग-अलग पक्ष हैं जिसको हमें ध्यान से समझना होगा। नंबर वन, योजना क्या है। कई बार विरोध करने वाले बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता या विपक्ष को ये पता ही नहीं होता कि योजना क्या है। तो सबसे पहले हमें समझना है कि सरकार योजना क्या लेकर आई है और क्या लाभ उसमें होने वाले हैं। दूसरा, इसमें सरकार का पक्ष क्या है, क्योंकि जब भी कोई विपक्ष किसी भी चीज को लेकर ऑब्जेक्शन करता है तो सरकार को और विपक्ष को दोनों को अपना पक्ष रखने का पूर्ण अधिकार होता है। तो सरकार का पक्ष क्या है, सरकार इस योजना को लेकर क्या कहती है, या अन्य पक्ष की मांग क्या है। अन्य पक्ष क्या कहता है कि भाई हमें ये ये कमियां इसमें लग रही है, इसमें सुधार किया जाए या इस योजना को वापस लिया जाए। तो अग्निपथ योजना जो है, इसके बारे में आज हम गहन बात करेंगे। अग्निपथ योजना बीएसएफ, आर्मी और एयरफोर्स में जवान रैंक के लिए भर्ती के लिए आई हुई एक योजना है। इसमें जो भी जवान अग्नि अग्निपथ योजना में शामिल होगा उसको agniveer की उपाधि मिलेगी। नंबर वन, हमारे देश के जवान ना जब भी हमारी सेना के लिए काम करते हैं, हमारे देश के लिए काम करते हैं, तो उसको देश की सेना या देश के जवान के रूप में जाना जाता है। लेकिन यहाँ पर एक स्पेशल नाम दिया हुआ है, agniveer. हमारे जवानों को जो इस योजना के अंतर्गत आएंगे, इनका रिक्रूटमेंट किया जाएगा, उनको agniveer कहा जाएगा। यहाँ पर एक समझने वाली बहुत बात इंपॉर्टेंट है कि जो इसकी भर्ती की आयु सीमा है ना, वो ठीक वैसे ही जैसे प्रक्रिया थी उसी तरीके से है, लेकिन इस बार आयु सीमा साढ़े सत्रह वर्ष से लेकर इक्कीस वर्ष तक कर दी गई है। तो साढ़े सत्रह वर्ष का युवा से लेके से लेके इक्कीस वर्ष तक के युवा के लिए ये एक स्कीम है जिसमें वो उस जॉब के लिए, उस जवान की सेवा देने के लिए अपनी एप्लीकेशन भेज सकता है। और यहाँ पर अभी क्योंकि दो साल, मतलब दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक अभी कोई भर्ती नहीं हुई है पिछले कुछ समय में, इसीलिए दो वर्ष का अतिरिक्त समय दिया गया है और ये केवल इस बार दिया हुआ है। अगली बार से वो जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष होने वाली है, पर इस बार जो एज सीमा है वो तेईस वर्ष है। ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें जो कार्यकाल होगा, एक जवान का जो कार्यकाल होता है ना, ज़्यादातर बीस वर्ष और बीस वर्ष सेवानिवृत्ति के बाद उसको पेंशन मिलती है। इस बार जो कार्यकाल होगा वो चार वर्ष का होगा, मतलब जवान चार वर्ष तक देश की सुरक्षा में अपनी सेवाएं प्रदान करेगा। यहाँ पर छियालीस हज़ार भर्ती इस बार निकाली गई हैं, हर बार भर्ती की संख्या अलग होती है, ठीक है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात एक और भी है कि जवान को जिसने कम समय के लिए अपनी सेवाएं देश के लिए दी हैं उसको एक जो वेतन मिलने वाला है वो भी अतिरिक्त वेतन होगा, मतलब एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ वेतन होगा। इस वेतन में पहले साल उसको तीस हज़ार रुपये महीना मिलेगा, दूसरे साल तैंतीस हज़ार रुपये, तीसरे साल छत्तीस हज़ार पाँच सौ और चौथे साल चालीस हज़ार रुपये। ध्यान रखिएगा यहाँ पर ये जो वेतन आप देख पा रहे हैं सरकार की योजना के अंतर्गत तो है, लेकिन इसमें थर्टी परसेंट काट लिया जाएगा उनके पेंशन फंड के लिए, एक तरह से वन टाइम पेमेंट के लिए, और सरकार भी उतना ही फंड सेम स्कीम में अपनी तरफ से डिपॉजिट करेगी जो उनको चार वर्ष की अपनी सेवा काल देने के बाद उनको मिलेगा, एक मुफ्त राशि के रूप में मिलेगा। अग्निपथ योजना में ये भी कहा गया है कि जो ये छियालीस हज़ार जवानों की भर्ती होगी इसमें से 25% तक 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 का मतलब होता है कि पूरे 25% नहीं, उनमें से जितने लोग अच्छे से सिलेक्ट होंगे, मेरिट बेस पर होंगे, उनमें से 25% तक अग्निवीरों को मेरिट के आधार पर पुनः भर्ती दी जाएगी, मतलब आगे वो अपनी सेवाएं दे पाएंगे। इसके अलावा सेवानिवृत्ति के बाद 12 लाख रुपए एक मुश्त राशि मिलेगी। वैसे अगर देखा जाए तो 30% उसने अपनी सैलरी में से डोनेट किया था, एक तरह से डिपॉजिट किया था, और सरकार भी उतना ही पैसा दे रही है, तो इसमें से लगभग 6 लाख तो उसका अपना खुद का ही पैसा है, तो 12 लाख की एक मुश्त राशि उसको मिलने वाली है। दूसरा, 48 लाख रुपए का लाइफ इंश्योरेंस कवर मिलेगा अगर जवान को किसी भी तरह की कोई दुर्घटना हो जाती है, किसी भी तरह से वो शहीद हो जाता है, देश के लिए अपनी शहादत देता है, तो 48 लाख रुपए का उसका इंश्योरेंस भी उसको मिलने वाला है। सेवा काल के दौरान यदि मृत्यु हो जाती है किसी भी जवान की, या एक तरह से वो शहीद हो जाता है, तो उस जवान के सेवा काल के जो 4 साल का सेवा काल है, उस सेवा काल में जितना भी समय अवधि बच रहा है उसका पूरा का पूरा भुगतान सरकार उसके परिवार को करेगी, प्लस इंश्योरेंस का पैसा भी मिलेगा, प्लस 4 साल बाद जो 12 लाख रुपए मिलने थे वो भी उसको मिलने वाला है। ठीक है, मान लीजिए कोई किसी जवान ने 3 साल सेवा दी है, लेकिन 3 साल बाद कोई युद्ध की ऐसी संभावना हुई जहाँ पर वो शहीद हो गया, तो 1 साल की अतिरिक्त राशि जो उसकी बनती है वो पूरी उसके परिवार को दी जाएगी, और पैसा वह 4 साल तक पूरा करने के बाद उसका भुगतान कर दिया जाएगा अगर वो अपनी सेवाएं लगातार दे रहा है। ये तो बात रही उस स्कीम के अंतर्गत कि क्या बेनिफिट दिए जाने वाले हैं, है ना। अब समझते हैं कि इसका विरोध क्यों हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग जब किसी भी स्कीम को समझते हैं तो कई बार वो बातें समझ पाते हैं, कई बार नहीं भी समझ पाते, कई बार उनका पक्ष सही भी होता है। तो एक बार समझते हैं कि सरकार इस बात को लेकर अपना पक्ष जब रख रही है तो उसके क्या तथ्य निकल कर आ रहे हैं जो सरकार अपने पक्ष में बताना चाह रही है। नंबर 1, देश के युवाओं को रोजगार का नया अवसर मिलेगा, क्योंकि हमारे देश में एक लिमिट है कि भाई ठीक है हर साल इतनी भर्ती होती है, लेकिन इस बार जब पिछले 2 साल से भर्तियां नहीं हो रही हैं तो देश के युवाओं को एक नया रोजगार का अवसर भी मिलेगा। और वैसे भी अगर कोई 3 साल 4 साल कोई डिग्री करता है तो उसके बाद भी तो वो एलिजिबल होता है किसी जॉब को करने के लिए, लेकिन ये गारंटी नहीं होती ना कि उसने ग्रेजुएशन किया तो उसको जॉब मिलेगी मिलेगी। तो यहाँ पर अश्योरेंस ऑफ जॉब गवर्नमेंट कह रही है कि हम अश्योरेंस ऑफ जॉब दे रहे हैं 4 साल के लिए। उसके बाद जो भी सेवा यहाँ पर देगा ना वो agniveer कहलाएगा और agniveer की उपाधि उसको मिलेगी और सेवा काल के बाद उसको एक विशेष महत्व भी मिलने वाला है सरकार की अन्य स्कीमों में, अन्य जॉब्स में। जैसे स्टेट गवर्नमेंट की बहुत सारी जॉब होती है तो वहाँ पर भी इसको प्रायोरिटी मिलने वाली है। इसके अलावा उसको एक तरह से ऐसी उपाधि मिलेगी कि वो आर्मी, एयरफोर्स, बीएसएफ का एक ट्रेंड जवान है, जिसकी वजह से उसका डिसिप्लिन जो होगा बिल्कुल डिफरेंट होगा, कार्यशैली डिफरेंट होगी, योग्यता बिल्कुल डिफरेंट होगी, तो ये बेनिफिट उसको मिलने वाला है। सेना की ट्रेनिंग के बाद युवा ज़्यादा सक्षम होंगे। कहते हैं ना कि हर एक चीज़ के लिए एक प्रॉपर ट्रेनिंग चाहिए होती है। अगर वो फिजिकली फिट है, मेंटली फिट है, डिसीजन मेकिंग पावर में परफेक्ट बने हुए हैं, तो वहाँ पर जो उसकी जो क्षमताएं हैं ना वो और अधिक होगी। हमारे देश में डिफेंस कल्चर में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है कि हर देश की जो आर्मी, एयरफोर्स, बीएसएफ या जो भी जवान होते हैं उसकी एक एवरेज एज होती है। हमारे यहाँ पर जो एवरेज एज अभी बत्तीस है। सरकार ये चाहती है कि युवा में कन्वर्ट हो जाए और छब्बीस वर्ष की एवरेज एज तक हम लोग आ जाएं। ये सरकार यहाँ पर कोट कर रही है कि भाई ये हमारा पक्ष है। दूसरा, सरकार अन्य देशों से उसकी तुलना कर रही है तो वो कह रही है कि हमारा जो रक्षा बजट है, हमारे देश का जो रक्षा बजट है उसका एक बहुत बड़ा पार्ट जो हमारे सेवानिवृत्त होने के बाद में हमारे जवान होते हैं उनके परिवार को दिया जाता है, जिसकी वजह से हम लोग अपने सिस्टम को मॉडर्नाइज नहीं कर पाते हैं। जब यहाँ पर हम अतिरिक्त भार नहीं लेंगे, मतलब वहाँ पर पेंशन का भार नहीं होगा, तो अतिरिक्त भार जो सरकार के ऊपर है बजट का डिफेंस को लेकर, तो वो भी कम हो जाएगा, जिसकी वजह से जो फंड बच रहा होगा उसमें सेना का आधुनिकीकरण किया जाएगा। मॉडर्न टेक्निक्स जितनी भी हैं, मशीनरीज हैं, वेपन्स हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी है, वो यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा ताकि हमारा देश एक सक्षम और एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ ऐसा देश बने जो अन्य देशों के साथ कॉम्पीट कर सके अगर किसी भी तरह की परिस्थितियां ऐसी होती हैं। राज्य स्तरीय या अन्य नौकरियों में भी उनको विशेष प्राथमिकता जाएगी, क्योंकि उनको यहाँ पर जो agniveer है उसका एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा और उनको एक प्रायोरिटी दी जाएगी कि भाई आपको हम राज्य स्तरीय सेवाएं देने के लिए कुछ टेन परसेंट का रिजर्वेशन वो बोल रहे हैं, पर अभी ये कंफर्म नहीं किया कि कितने परसेंट का रिजर्वेशन होगा, ये भी एक बात यहाँ पर कह रहे हैं। दूसरा, सेवानिवृत्ति के बाद अगर वो कोई कार्य करना चाहता है, बिजनेस करना चाहता है, अपने काम को आगे बढ़ाना चाहता है, अपना परिवार को पालने के लिए किसी बिजनेस का सेटअप करना चाहता है, और अट्ठारह लाख रुपए तक का लोन मिलने का भी प्रावधान रहेगा, उसको प्रायोरिटी मिलेगी लोन में और लोन अमाउंट अट्ठारह लाख रुपए तक आसानी से मिल सकता है। तो सरकार अपने पक्ष को बहुत अच्छे तरीके से रख रही है, बहुत सारी बातें बता रही है कि भाई ये बेनिफिट होने वाले हैं और वैसे भी युवाओं को एक अवसर दे रही है, लेकिन विपक्ष भी बहुत मजबूती से अपनी बात को रख रहा है। लेकिन यहाँ पर एक सबसे बड़ी समस्या क्या है, जो हमारे देश का युवा है ना, जो आर्मी, एयरफोर्स, बीएसएफ में जाना चाहता है, वो बड़े लंबे समय से तैयारी कर रहा होता है। सुबह चार बजे उठ के, पाँच बजे उठ के वो रनिंग कर रहा है, धूप, गर्मी, आंधी, बारिश, तूफान, हर एक में अपनी प्रैक्टिस कर रहा है, इस उद्देश्य से कि देश की सेवा में वो अपना योगदान दे और अपने अपने आप को देश के लिए समर्पित कर दे, ताकि उसको, उसके परिवार को भी एक तरह से कहीं ना कहीं एक सेफ्टी एंड सिक्योरिटी हो कि गवर्नमेंट की जॉब मिलने वाली है। तो अन्य पक्ष जो है, सरकार के अलावा जो अन्य पक्ष हैं, अन्य पक्षों में विपक्ष भी आ गया, अन्य पक्षों में वो युवा साथी भी आ गए जो इस समय इस तरह की नौकरी की मांग कर रहे हैं और अपने पक्ष को भी सामने रख रहे हैं। नंबर वन, अन्य जवानों की तरह पेंशन व मेडिकल सुविधाएं नहीं मिलेगी। ये एक इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि उनकी सेवा काल का जो समय है ना वो चार वर्ष है। तो चार वर्ष तक तो उनको जो सुविधाएं मिल रही हैं वो मिल रही हैं, उसके बाद में उनको पेंशन नहीं मिलेगी क्योंकि एक मुश्त राशि मिल जाएगी। जबकि अन्य जवानों को क्या मिलता है कि भाई अगर चालीस साल का कार्यकाल है उसका तो बीस साल उसको काम कर रहा होता है और बीस साल उसको सेवानिवृत्ति के बाद लगातार पेंशन मिलती है। और यदि कोई दुर्घटना हो जाए तो उसके परिवार को भी वो पेंशन मिलती रहती है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, मेडिकल सुविधाएं उसको एक्स्ट्रा नहीं मिलेगी चार साल के बाद में और किसी तरह की पेंशन नहीं मिलेगी। ये एक तरह से डीमोटिवेटिंग फैक्टर है उन युवाओं के लिए जो देश में अपनी सेवाएं देना चाहते हैं और देश के प्रति समर्पण अपना देना चाहते हैं। इसके बाद में चार साल के बाद युवा को फिर से अन्य लोगों के साथ कैसे कॉम्पीट करना पड़ेगा, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा, क्योंकि जो युवा साथी पिछले कई वर्षों से लगातार ट्रेनिंग कर रहे हैं, फिर वो जॉब में जाएंगे, जॉब के बाद में उनका सिलेक्शन हो गया, सिलेक्शन के बाद में चार साल बाद जब उनको हटा दिया जाएगा, कहते हैं ना कि पच्चीस परसेंट जवानों को वहाँ रखेंगे, बाकी जवानों को पचहत्तर प्रतिशत जवानों को वहाँ से वापस घर भेज दिया जाएगा। तो जो पचहत्तर परसेंट होंगे वो वापस जब समाज में आएंगे तो उनको कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे या उनके साथ कैसे अपना तालमेल बिठाएंगे, क्योंकि आर्मी, एयरफोर्स, बीएसएफ का जो एक कल्चर होता है बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो वो वापस समाज के कल्चर में कैसे ढलेंगे और उन लोगों से जो अपने ही फील्ड में चार साल से प्रैक्टिस करते आ रहे हैं उनसे कैसे कॉम्पीट करेंगे, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। ठीक है, अब जो जवान पच्चीस प्रतिशत में शामिल नहीं हो सके हैं उनकी योग्यता पर सवालिया निशान आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आज हम कहीं भी किसी भी प्राइवेट सेक्टर में भी किसी एम्प्लॉय को जॉब देते हैं तो पूछते हैं उससे कि भाई पिछली जॉब क्यों छोड़ दी या पिछली जॉब से आपको क्यों निकाल दिया, क्या कमियां थी, क्या कारण थे, है ना। ठीक उस तरह से जब वो जॉब के इंटरव्यू के लिए जाएगा कहीं भी तो उससे पूछा जाएगा कि भाई आपका सिलेक्शन 25% में क्यों नहीं हुआ, मतलब आप कम्पीट क्यों नहीं कर पाए, आपकी योग्यता में क्या कमी रह गई। और वैसे भी देखा गया कि हमारे देश के जो जवान जो सेवानिवृत्ति के बाद होते भी हैं तो उनको जॉब मिलती क्या है, जैसे उनको मिल जाती है एटीएम में गार्ड की, सिक्योरिटी की, इस तरह की नौकरियां मिलती हैं, है ना। डिपार्टमेंट में इंटरनल जॉब्स बहुत कम मिल पाती हैं, जो टेक्निकल होते हैं या जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ होते हैं उनको तो मिल जाती हैं, लेकिन बाकी जवानों को क्या मिलती हैं, सिक्योरिटी गार्ड की जॉब मिलती है या एटीएम गार्ड की जॉब मिलती है या और इस तरह की अलग अलग छोटी छोटी जॉब मिल जाती हैं। तो उनकी उनकी योग्यता पर सवाल या निशान ये आएगा कि भाई आप सौ में से पच्चीस परसेंट में क्यों नहीं आए या पचहत्तर परसेंट में रिजेक्शन में क्यों आ गए, इसका मतलब आपकी योग्यता कम है, है ना। ये एक ये एक पक्ष जो है, अन्य पक्ष ये बात अपनी रख रहा है, वो युवा साथी भी अपनी बात रख रहे हैं। यदि सेवा काल में जवान शहीद हो जाएगा तो उसके परिवार को पूर्व जवान की तरह एक्स्ट्रा लाभ नहीं मिलने वाले हैं। जो जो रेगुलर भर्ती हो रखे पिछले जवान है उनकी तरह एक्स्ट्रा लाभ नहीं मिलेगा। चार साल की जितनी सैलरी बन रही थी वो मिल जाएगी, प्लस उनको एक तरह से जो बारह लाख रुपए की एक मुश्त राशि है वो मिल जाएगी। तो उनके परिवार की लाइफ की सिक्योरिटी की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है गवर्नमेंट की तरफ से, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है विपक्ष का और युवा साथियों का, जो इस जॉब के लिए अपने आप को एलिजिबिलिटी के लिए लगातार तैयार करते आ रहे हैं पिछले कई वर्षों से। और एक यहाँ पर प्रश्न और है कि क्या कोई व्यक्ति बीस बीस बाईस लाख रुपए के लिए बीस बाईस चौबीस पच्चीस लाख, बीस बाईस लाख रुपए के लिए क्या अपने घर में, अपने परिवार में, अपने किसी भाई को, बेटे को, अपने किसी घर के जवान व्यक्ति को सेना में भेजेगा युद्ध लड़ने के लिए कि ठीक है जाओ, अगर चार साल तक रहे तो ठीक है, नहीं रहे तो शहीद हो जाना और आपके परिवार को भी पीछे कोई रिस्पॉन्सिबल व्यक्ति नहीं होगा संभालने वाला। तो ये भी विपक्ष एक बहुत इंपॉर्टेंट बात अपनी रख रहा है यहाँ पर। और क्या बात है, ये स्कीम केवल जवानों के लिए है। मतलब हमारे हमारे देश की डिफेंस में ना दो तरह की आ, फोर्स है, एक वो जो जवान है जो युद्ध करते हैं और दूसरे वो जो एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट और बाकी सारी चीज़ें संभालते हैं, अफसर लोग जो होते हैं। तो ये स्कीम केवल जवानों के लिए है, मतलब ये जो प्रायोरिटी है ना चार साल की सिलेक्शन की, ये जवानों के लिए, अफसरों के लिए नहीं है। अगर करना ही है तो पूरी इक्वलिटी कर दें कि ठीक है शुरू से लेकर लास्ट तक के सारे ऑफिसर्स भी इस तरह से हों। पर सरकार का भी इसमें अपना एक पक्ष है, क्योंकि किसी भी फोर्स को मैनेज करने के लिए एक्सपीरियंस लोग चाहिए होते हैं, तो अगर उनके साथ ऐसा करेंगे तो देश में जो सुरक्षा व्यवस्था है वो थोड़ी कमज़ोर हो जाने वाली है। ये भर्ती नहीं, एक तरह से युवाओं की मजबूरी का फ़ायदा उठाया जा रहा है। वो कहते हैं कि हमारे देश में ना इतनी ज़्यादा बेरोजगारी और इतना ज़्यादा युवा है कि वहाँ पर अगर आप छः महीने के लिए भी रखेंगे, एक साल के लिए भी रखेंगे ना, तो भी एक जॉब के लिए कई कई हज़ार फॉर्म आ जाने वाले हैं। आप देखो कई बार एक पीएन की भर्ती होती है और भर्ती निकलती है तीन सौ और अप्लाई कर देते हैं दो लाख लोग। तो ये तो हमारे देश में है ही कि गवर्नमेंट जॉब को लोग सेफ एंड सिक्योर्ड मानते हैं, एक तरह से मानते हैं कि अगर गवर्नमेंट जॉब लग गई तो ज़िंदगी मज़े में हो जाने वाली है। तो इसीलिए हाईली एजुकेटेड लोग भी पीएन की जॉब के लिए अप्लाई कर देते हैं, छोटी छोटी नौकरियों के लिए भी आवेदन बहुत ज़्यादा आते हैं। तो कह रहे हैं कि देश, हमारे देश के युवाओं की मजबूरी का फ़ायदा उठाया जा रहा है सरकार द्वारा, क्योंकि वैसे भी अगर वो एक साल के लिए भी निकालेंगे ना तब भी वहाँ पर भरकर लोग आने वाले हैं। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अब देखिए क्या होता है कि हमारे देश में ना डेमोक्रेसी, और डेमोक्रेसी जैसे देश में, जिस देश में भी डेमोक्रेसी की सरकार होती है वहाँ पर लोगों के साथ पक्ष और विपक्ष दोनों होते हैं। मैं उन युवा साथियों को ये बात कहना चाहता हूँ कि यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है, कोई भी बात आप कहना चाहते हैं, तो शांतिपूर्वक तरीके से आप सरकार के सामने अपना प्रदर्शन कर सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं, ताकि आपकी बात भी विपक्ष भी आपका साथ दे और सरकार भी आपकी बात ठीक तरीके से सुने। अगर हम देश की संपत्ति को किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाते हैं तो वास्तविक नुकसान देश की संपत्ति का नहीं, हमारे लोगों का ही है। क्योंकि ये जो देश की संपत्ति है ना, वो हम में से हर व्यक्ति ने अपनी आय का जो एक हिस्सा इनकम टैक्स के रूप में दिया है, उसी से देश की संपत्ति बनी। और जब हम देश की संपत्ति का नुकसान करते हैं तो कहीं ना कहीं देश आर्थिक शक्ति के रूप में पीछे होना शुरू हो जाता है। तो आप क्या ऐसा मानेंगे कि जिस देश में आप सेवा देना चाहते हैं वो आर्थिक रूप से कमज़ोर हो जाए या आर्थिक रूप से पिछड़ जाए या देश की संपत्ति को नुकसान हो जाए? और वैसे भी जो लोग देश की संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, वास्तविकता में वो एलिजिबल ही नहीं है, उनके अंदर इतनी योग्यता ही नहीं है, उनके अंदर इतनी काबिलियत ही नहीं है कि वो अपनी सेवाओं को प्रॉपरली दे पाएँ। और जिन व्यक्तियों को अपनी एबिलिटी पर हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस होता है ना, वो ये मानते हैं कि कोई बात नहीं, मैं कंपटीशन में अभी भी बैठ रहा हूँ तो आने वाले समय में भी जब मेरा कंपटीशन 75 is to twenty five मतलब वन इज टू थ्री का होगा तो मैं वन इज टू थ्री के रेशो में वन में अचीव कर जाऊंगा। तो ये तो जो नॉन कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटेजी को फॉलो करने वाले लोग होते हैं ना, वही कहते हैं कि भाई ठीक है, आगे हम कंपटीशन करना नहीं चाहते। आप देखो हमारे देश में जो पुलिस फोर्स है, पुलिस की अगर हम बात करें तो जिस समय उसकी भर्ती होती है तो युवा कितने सॉलिड रूप से लिए जाते हैं, रनिंग में, फिजिकल में, फिटनेस में। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाता है वो सारे फैलते चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके लिए कोई पैरामीटर नहीं है ना कैलकुलेट करने के लिए कि उनको फिट रहना है, उनको अपने आप को तंदुरुस्त रखना है, उनकी योग्यता अच्छी होनी चाहिए, और शारीरिक रूप से सक्षम होने चाहिए। लेकिन वो चाहते हैं कि हमारी सरकारी नौकरी परमानेंट रहे। जिस योग्यता के आधार पर उनको भर्ती किया जाता है उसी योग्यता को वो कंटिन्यू रख नहीं पाते हैं। तो मेरा देश के युवाओं से एक प्रश्न ये भी है कि आप देश की संपत्ति को नुकसान ना पहुंचाएं, क्योंकि वास्तविकता में ये युवाओं का देश है और यदि देश में युवा इन संपत्तियों का नुकसान पहुंचाते हैं तो कहीं ना कहीं वो अपनी एसेट्स को ही खराब कर रहे हैं, जिससे उनके आने वाले भविष्य का भी जो भार होने वाला है, जो एक तरह से एक्स्ट्रा एसेट्स का बर्डन होने वाला है, उन्हीं के ऊपर होने वाला है। तो शांतिपूर्वक तरीके से आप अपनी बात को रखिए। अपनी बात को रखने के बाद विपक्ष भी आपका साथ देगा और जब विपक्ष भी आपका साथ देगा ना तो वो लोग भी आपकी बात को ठीक से सुनेंगे। अगर आप इस तरह की एक्टिविटीज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं सरकार को भी एक मौका मिलेगा आपके ऊपर कड़ी कार्रवाई करने का। इसीलिए अपनी बात को ठीक से रखें, स्कीम के बारे में अच्छे से समझें, जो भी अमेंडमेंट आप इसमें चाहते हैं, जो भी चेंजेस आप चाहते हैं, उसके विचार सरकार तक पहुंचाएं शांतिपूर्वक तरीके से। देश को आगे बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयास करें, क्योंकि देश जब मॉडर्नाइज होगा, जहां वेपन्स हमारे एडवांस होंगे, जहां टेक्नोलॉजी एडवांस होगी, तभी तो हम कॉम्पीट कर पाएंगे किसी अन्य देश में, है ना। आज अगर हमारा देश किसी भी अन्य देश से जब युद्ध करता है ना, तो सबसे पिछड़ी हुई बात जो हमारे लिए होती है वो यही होती है कि हमारे पास जो डिफेंस की टेक्नोलॉजी है ना, वो इतनी डेवलप नहीं है जितनी उनके पास है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि देश में युवा कितने ज़्यादा हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि देश में सैन्य शक्ति कितनी बड़ी है, कौन सा देश कितना एडवांस है, इस पर डिपेंड करता है। इसीलिए आप इस बात को गहनता से समझें, उसके आधार पर आप निर्णय लें कि आप अपनी लाइफ के साथ क्या करना चाहते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।